एक विशाल जंगल में बहुत से पशू पश्ची रहते थे। उनके बीच एक चमपक नाम का बड़ा ही नेक हिरन भी रहता था। वह बहुत ही मेहनती, मिलनसार और परोफकारी था। वह अपने कर्म और वचन से सब का ख्यार रखता था। किसी का स्वास्त खराब होने पर व उसके उपचार की भी विवस्था करता था। वहां अपने मेहनत से चारों तरफ हर्याली फैलाता था। एक बार चमपक स्वैम बिमार पड़ गया। उसे ऐसा बुखार चड़ा कि उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। उसने कुछ दवाई खाई। लेकिन कोई लाव नही लेकिन उसे देखने के लिए कोई नहीं आया। वहां बहुत नराज हुआ। उसे उठा नहीं जा रहा था। फिर वह उठकर कुछ आगे आया। देखा कि दो ही रन उसके इलाके में आ गये थे। वे बड़ी बड़ी हरी हरी घास खा रहे थे। उन्होंने चमपक को देखा तो मुस्कुराने लगे और बोला। अरे चमपक कैसी है तुम्हारी तब्यत हम तो तुमसे ही मिलने आया है तुम्हारे हाल चाल जानने। हाँ हमने सुना तुम्हारी तब्यत बहुत खराब है तो हमसे रहा नहीं गया अब बताओ कैसी तब्यत है। तब्यत में कुछ फरक नहीं आया है और कोई दूसरी दवा लेनी पड़ेगी हाँ हाँ अच्छी दवा लेना अपना ख्याल रखना तुम आराम करो हम चलते हैं चम्पक बात खतम होते ही अपने घर वापस चला गया और यहां दोनों हिरन फिर से हरी हरी घास खाने लगे मैंने इस जगह के बारे में जितना सुना था उससे भी अच्छा पाया चम्पक ने बड़ी मेहनत से गुलसन सजाया है चारो तरफ हरी आली है इसे देख कर और खा कर तवियत हरी हो गई आज पीट भर खा लेता हूँ कल चम्पक से मिलने के बहाने फिर जाओंगा मुझे चम्पक की तवियत से क्या ले ना मुझे तो ये हरी आली खीच लाई है मैं भी तुम्हारे साथ कल जाओंगा दोनों हिरन का पेट भर गया तो वहाँ से चले गए अपनी इलाके में जाकर वे चम्पक के इलाके की हरी हरी घास की तारीफ करने लगे अरे भाई यहां क्या सुखी घास खाते पड़े हो जाओ चम्पक के दरबार में वहाँ चारों तरफ हरी आली है वहाँ जाओ चम्पक का हाल चाल पूचो और पेट बरकर हरी भरी घास खाओ चम्पक बहुत अच्छा है बहुत नेक है उसकी बिमार होने पर भी हमें हरी घास मिल रही है इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है बहुत सारे हिरनों की टोली बन गई और सब चमपक के पास पहुँच गए उसका हाल चाल पूछने पहले तो चमपक को इस बात की बड़ी खुशी हुई कि कितने सारे लोग उसका हाल चाल जाने के लिए आए उसके बात का नसारा देख कर उसका सर ही चक्रा गया सारे हिरन उसकी इलाके की घास खाने में चुट गया कुछ हिरन फल भी खा रहे थे उनके पास सर उठाकर इधर उगर देखनी की भी पूर्ती नहीं थी चमपक बेचारा मन ही मन सोचने लगा कि ये लोग मेरे पास दो गड़ी भी नहीं रुके और घास खाने के लिए जुट गया यदि यही हाल रहा तो मेरे इलाके की सारी घास साफ हो जाएगी मेरे खाने के लिए भी कुछ नहीं बचेगा कुछ दिर बाद चमपक का एक मित्र भालू जिसका नाम बिल्लू था वो आ गया उसे आने में देर हो गई थी माफ करना दोस्त मैं तुम्हारे लिए औस्दी की तलास में गया था और मुझे बहुत दूर जाना पड़ा औस्दी तो मिल गई लेकिन आने में देर हो गई इसे तुम खा लो और जल्दी से ठीक हो जाओ चमपक ने औस्दी खाई और उसे कुछ समय की बाद अराम मिलने लगा उसका दोस्त मोनू उसके साथ ही रुका रहा दो दिनों के बाद चमपक की तबियत ठीक हो गई लेकिन उसके खाने के लिए ना कोई घास बची थी ना कोई फन उसकी सारी मेनत पर पानी पिर गया था वह उदास हो गया दोस्त चमपक मैं जानता हूँ ये मतलब का संसार है जादा तर सब दोस्ती का दिखावा करते हैं सब अपने फाइदे की सोचते हैं तुम चिंता मत हो हम दोनों मिलकर फिर से यहां गुलसन सजाएंगे एक नई दुनिया बनाएंगे बिल्लू और चमपक फिर से अपने गुलसन बनाने में लग गये प्रिये दर्सको इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि मान के कपट रखने वाले मित्र सत्रू से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं ऐसे मित्रों से दूर ही रहना अच्छा है अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्स्राइब करें विडियो को लाइक करें कमेंट और शेयर करें धन्यवार एक जंगल में एक लूमडी रहती थी जब भी वह शिकार पर जाती थी उसके पीछे चीते पर जाते थे और उसे शिकार छोड़कर भागना पड़ता था कई बार तो उसे अपनी जान बचानी भी मुश्किल हो जाती थी इसी सबसे परिशान होकर उसने एक तरकीब सोची उसने अपने आपको चीता बनाने की सोची लेकिन यह कैसे हो सकता इसी सोच में डूबी रहती एक दिन उसे एक उपाय सुझा दूर गाओं के एक रास्टे पर उसने साइकिल मरमत करने वाला देखा और लोम्री उसके पास गई और बोली ए भाया मेरी पूच को काट कर एक रब्बर की चीते जैसी पूच लगा दो नहीं तो मैं तेरे बच्चो को उठा ले जाओंगी साइकिल मरमत करने वाला डर के मारे लोम्री की पूच काट कर रब्बर की पूच लगा देता है अब लोम्री को चीते वाला मूह चाहिए था फिर वह एक डॉक्टर के पास जाती है और कहती है मेरा मूह चीते जैसा बना दो नहीं तो मैं तेरे बच्चे को उठा ले जाओंगी डॉक्टर उसका मुझ चीते जैसा बना देता है उसके बाद लोमरी एक पेंटर के पास जाती है मेरे सरीर पर चीते जैसा रंग कर दे नहीं तो मैं तेरे बच्चे को उठा ले जाओंगी पेंटर उसके सरीर पर चीती जैसे रंग बना देता है अगले दिन वह चीते के अजुन्ड में पहुँच जाती है सभी चीते हैरान रह जाते हैं कि यह नया चीता कौन है अब वह चीते के संग शिकार करती और मजे से चीतों के साथ बैठ कर खाती थी कोई भी उसे पहचान नहीं पा रहा था इसी तरह कुछ दिन बीच जाते हैं एक दिन लोमडी चीतों के शाथ शिकार पर जाती है तो चीते एक हिरन के पीछे भागते हैं लोमडी भी उनकी नकल करके भागने लगती है लेकिन वह चीतों जैसा तेज नहीं भाग पाती, एक चीते को उच पर शक होता है जब शाम होती है लोमडी चीतों के जुन्ड में आती है और चीते उससे पूछते है अरे तू आज भाग क्यों नहीं रही थी, तेरे कारण शिकार हाथ से निकल गया आज मेरी तब्यक ठीक नहीं थी, कल देखना मैं केले ही शिकार कर लूँगी अगली दिन जब शब शिकार पर जाते हैं तभी वह तेज बारिश हो जाती है बारिश के कारण लोमडी का सारा रंग बह जाता है यह देखकर चीते समझ जाते हैं कि वह एक बह रूपिया है और वह उसके पीछे पड़ जाते हैं इसी भाग दोड में उसके रबबड की पूछ भी गिर जाती है लोमडी किसी तरह जान बचाकर लोमडीों के जुंड में पहुच जाती है वहाँ कोई उसे नहीं पहचान पाता उस जुंड के एक लोमडी ने पूछा तुम कौन हो तब लोमडी ने कहा मैं लोमडी हूँ मैं तो बच्पन से तुम्हारे साथ रहती थी अरे ये पता नहीं कौन है ना तो इसकी हमारे जैसी पूछ है ना इसका मूँ लोमडी जैसा है इसे मार मार कर भगा दो नहीं तो ये हमारे बच्चो को खा जाएगी इसका मूँ चीटे जैसा है यह सुनकर सारी लोमडियां उसे मारने दोड़ पड़ती है लोमडी किसी तरह जान बचा कर दूर जंगल में पहुँच जाती है और अकेले रहती है अब वह न तो अपने जुंड की रही ना चीतो की जुंड की दूस्तो आपने तो वह कहावत सुनी होगी न घर का न घाट का यह कहानी हमें ये शिकाती है अपने के साथ रहने में ही भलाई है दूसरों की नकल करने से अपने भी साथ छोड़ देते हैं अगर यह कहानी अच्छी लगे तो कृप्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें कमेंट और शेर करें थाइंक यू मूर्ख हिरन एक जंगल में एक मूर्ख और जितने हिरन रहता था उसकी एक अजीब हरकत थी वह घास खाने के बाद इधर उधर कूद रहा था वह बड़ा सर्फेरा था कभी पूर्ब में दोड़ता कभी पस्चिम में कभी उत्तर में और कभी दक्षिन में उसे एक खरगोश ने देखा और समझाया आ रहा हिरन भाईया जड़ा समबल कर कूदो जंगल का इलाका है कुछ भी हो सकता है खरगोश भाई अपनी तो चाल निराली है अपनी छलांग मत वाली है इस जंगल का चपा चपा मेरे कदमों की आहट पचांता है तुम समझे की नहीं समझे मुझे लगता है तुम कुछ ज़्यादा ही समझदार हो तुमें समझाने मेरी ना समझ होगी इतना कहकर खरगोश वहाँ से खिसक गया और हिरन महराज की उस उचल कूद जारी रही वह एक बार जोड से दोड़ा और दोड़ता ही चला अचानक सामने पत्तियों के धेर के पीछे एक गढ़ा आ गया और वह फिसल गया और गढ़े में गिर गया गढ़ा बढ़ा था इसलिए हिरन डर गया वह बाहर आने के लिए गूदने लगा लेकिन नहीं आया उसके बाद उसने मदद के लिए गुहार लगाना सुरू कर दिया बचाओ बचाओ मैं गढ़े में गिर गया हूँ बाहर निकल नहीं रहा हूँ कोई तो निकालो भाई इस गरीब के पुकार सुनो उसी गढ़े से कुछ दूरी पर एक बंदर आ रहा था उसके कानों में आवाज पड़ी तो वह चारो तरफ देखने लगा उसके समझ में नहीं आ रहा था कि आवाज कहां से आ रही है चारो तरफ तो कोई दिखाई नहीं दे रहा फिर यह आवाज कहां से आ रही है कहीं कोई भूत तो नहीं अरे भाई मैं भूत नहीं हूँ मुझे बचा लो बड़ा उपकार होगा मैं इस गड़े में गिर गया हूँ बंदर को वहाँ एक गड़ा दिखाई पड़ा धीरे धीरे वो पास पहुँच गया और उसने गड़े में देखा तो हिरन महराज मदद की विद्धी कह रहे थे अरे हिरन भाई तुम गड़े के अंदर कैसे पहुचे अरे भाई मेरी बुद्धी मारी गई थी मेरी जिद के कारण बहुत बड़ा दोखा खा गया अब तो मैं अंदर हूँ सही धंग से बता नहीं कर सकता खरगोश ने समझाया था मैं नहीं समझ पाया और गोता खा गया मैं तो तुम्हें निकाल नहीं पाऊंगा अगर कोशिष करूंगा तो खुदे गिर जाऊंगा अब तो तुम्हें हिम्मत दिखानी होगी थोड़ी ही देर में बहुत सारे जानवर वहां इकठा हो गए और नई तर्कीव सोच रहे थे कि हिरन को कैसे निकाले तब खरगोश ने एक तर्कीव निकाला हिरन भाया हम तुम्हें बाहर नहीं निकल पाएंगे उस देर बाद हम यहां से चले जाएंगे उसके बाद एक भयानक शेर आने वाला है सुना है बड़ा खूखार और भूखा है यदि उसने तुम्हें देख लिया तो समझ लो सीधे उपर का टिकट कट जाएगा खरगोश की बाद सुनकर हिरन ड़ गया प्रान के भैसे उसके अंदर ना जाने कहां से बड़ी तागट आई उसने सास गीच कर एक उची छलांग लगाई और गड़े से बाहर आ गया बाहर आकर वो अपने प्राकरम पर इत्राने लगा खरगोश भाई देख मैं बाहर आ गया ये पैतरा मेरा पुराना है कभी कभी आजमा आता हूँ और लंबी छलांग लगाता हूँ सब के सामने अपनी बड़ाई हांक रहा था उसी समय लोमडी ने प्रश्न किया हिरन बाई तुम्हारी नज़र तो बहुत देज है यह गड़े तुम्हें दिखाई नहीं दिया क्यों गड़े में तुम्हें भूत निढ़केल दिया अम्मा यार सच सच बताओ तुम गिरे कैसे लोमडी के प्रश्न करने से हिरन खूश हो गया और बोला लोमडी भाई तुमने अच्छा प्रश्न किया मेरा दिल रीट लिया है अब मैं सही जगह पर आ गया हूँ इसलिए इसका उत्तर बताने में मुझे अधिक आसानी होगी सभी लोग एक तरफ खड़े हो जाओ मैं बताता हूँ कि मैं गिर गैसे गया हिरन पीछे आया और जोड से डोड़ते हुए उसे गड़े में कूद गया देखा भाई मैं इसी तरह गड़े में गिर गया था उसके इस हरकत से सभी जानवर हैरान रह गे आरे पागल तुमने यह क्या कर दिया अपने आफ को फिर शे गड़े में गिरा लिया खरगोस भाई तुम नहीं समझोगे यह मेरा स्टाइल है अभी फिर से छलांग लगाऊंगा और बार निकल जाऊंगा यह कहकर हिरन ने उची छलांग लगाई लेकिन बाहर नहीं निकल पाया दो तिन बार उसने खोशिश की लेकिन सफल नहीं हुआ यह हिरन दिमाग से सटका हुआ है भला कोई गड़े में फिर से गिरता है एक बार बचकर आ गया और फिर अस्टाइल मारने के चक्कर में पास गया अब तो लगता है इसका बाहर आना मुम्किन ही नहीं है अरे नहीं नहीं भाई बालू ऐसा मत बोलो मैं गड़े में रह गया था तो मुझे सेर आकर खा जाएगा मुझे बचा लो यारो बहुत देर तक तमासा चलता रहा हिरन कूद कूद कर फिर से गड़े में फिसलता रहा इसके बाद बड़ा जिराफ वहां आया और उसने गड़न को जुकाया फिर उसके बाद हिरन को बाहर निकाल लिया गया और चिराफ ने बोला गड़े में गिरने की मुर्खता दोबारा मत करना वरना तुम्हे स्टाइल मारने की चक्कर में अंदर ही रह जाओगे इस तरह जंगल के जानवरों ने मूर्ख हिरन की जान बचाई और उसे सबीने जंगल में भेज दिया इस कहानी का उपदेश ये यही था कि स्टाइल मारने के चक्कर में मूर्ख मत बनो हमेशा चालाख बनो अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें विडियो को लाइक करें कमेंट और सेयर करें थांक यू